जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों, आज हम 28 दिसंबर को haridwar के दर्शन करा रहे हैं। देखिए, आज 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 28 दिसंबर है। दोस्तों 28 दिसंबर के दिन देखिए कोहरा कितना घना है यहाँ पर haridwar में। आप देख रहे होंगे, बहुत ज़्यादा आज ठंड है। आप देखिए, सामने कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। देखिए दोस्तों, भीड़ भी बहुत कम है, पानी बहुत ठंडा है आज। सिर्फ गिने चुने लोग ही हैं यहाँ पर। आप देख रहे होंगे कितना कोहरा पड़ रहा है। यहाँ पर 100 मीटर की दूरी पर भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। बिल्कुल गौर से देखोगे तभी कुछ दिखाई देगा। यहाँ पर शिव जी की मूर्ति और गंगा जी की मूर्ति भी दिखाई नहीं दे रही है। आप देख रहे होंगे घंटा घर भी बिल्कुल धुंधला सा दिखाई दे रहा है। यहाँ पर श्रद्धालु बहुत ज़्यादा आने थे, क्योंकि अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस दिसंबर को तो ज़रूर आने थे बहुत ज़्यादा, और एक एक जनवरी को तो बहुत ज़्यादा लोग आने थे। पर आज का दिन देखकर लगता है कि शायद लोग कम ही आए, पर शायद लगता है कि लोग आ भी सक सकते हैं। आज तो अट्ठाईस तारीख ही है, उनतीस, तीस, इकतीस को अगर मौसम सही रहा तो लोग यहाँ पर पहुँच सकते हैं। देखिए यहाँ पर थोड़ी बहुत ही तो चहल पहल है, पर ठंड के कारण कई लोग अभी भी होटलों में, धर्मशाला में रुके पड़े हैं, इसलिए वो बाहर नहीं आ रहे हैं। लगता है धूप दो दो तीन घंटों बाद नहीं निकल जाएगी, तब शायद लोग यहाँ पर आकर स्नान करेंगे। लोग डुबकी लगाने से पहले बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, क्योंकि ठंडा पानी बहुत ज़्यादा है। दोस्तों, वीडियो को आप ज़रूर से ज़रूर पूरा दे देखिएगा और मुझे कमेंट भी कीजिएगा। अगर आपने haridwar के दर्शन करने हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लास्ट तक देखिए। वीडियो को लास्ट तक देखिए और सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, मेरे चैनल most Parkash को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देखिए आपको गंगा के कितने प्यारे दर्शन हो रहे हैं। आपको घर पर बैठे ही दर्शन करवा रहे हैं हम। देखिए कितने प्यारे दर्शन हैं, पर ठंड बहुत ज़्यादा है दोस्तों, इसलिए नहाने का मन कम ही करता है। कई लोग तो सिर्फ अपने बालों पर ही पानी डालकर नहा रहे हैं, अंदर जाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं।
ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर चहल पहल भी बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम है यहाँ पर चहल पहल। अभी शायद थोड़ी देर तक लोग होटलों धर्मशालाओं से निकलेंगे बाहर, जहाँ भी रहते हैं वो। अभी शायद दो तीन घंटे बाद धूप निकलेगी, तब शायद लोग आएंगे। थोड़ा सा इंतज़ार कर रहे होंगे, वो ज़रूर आएंगे। लगता है कि दो तीन घंटों बाद यहाँ पर रश होने शुरू हो जाएगा। लोग कुछ तो नहा रहे हैं दोस्तों इतनी ठंड में भी। देखिए आप देख रहे होंगे कुछ लोग तो नहा रहे हैं। और ये देखिए कुछ लोग तो सिर्फ पानी छिड़क कर नहा रहे हैं। आप देख रहे होंगे दोस्तों, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी छिड़क कर नहा रहे हैं। haridwar में ठंड में भी लोग बहुत ज़्यादा तादाद में आते हैं कई कई त्यौहार त्योहारों पर पर लगता है ठंड बहुत ज़्यादा होने के कारण इस बार लोग कम ही आएंगे। दोस्तों मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर प्यार कीजिए। दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को। दोस्तों देख रहे होंगे आप, यहाँ पर भीड़ भी बहुत ज़्यादा कम है। लोग थोड़ी तादाद में ही दिखाई दे रहे हैं। धुंध बहुत ज़्यादा है दोस्तों, क्योंकि अभी सुबह सुबह का टाइम है, इसलिए आपको ये दिखा रहा हूँ मैं कि धुंध बहुत ज़्यादा है। ये देखियो, इस इस घाट पर तो बहुत ज़्यादा थोड़ा सा रश है, बाकी घाटों पर रश बहुत कम है। आप अंदाज़ा लगा ही रहे होंगे ये कौन सा घाट है। देखते जाइए दोस्तों। यहाँ पर रश बहुत ज़्यादा कम है दोस्तों। आप देख रहे होंगे कि बहुत कम रश है यहाँ पर।
बहुत ज़्यादा कम रश है। अगर आपने आना है यहाँ पर तो आप अपने सारे कपड़े लेकर आए यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा है, आपको कपड़े की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। ये देखिए कितनी अच्छी धारा बह रही है गंगा जी की। अगर आप ऐसे ही दर्शन करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ये धुंध के कारण आपको पिक्चर साफ नहीं दिखाई दे रही है। देखिए दोस्तों कितना अच्छा नज़ारा है। ये धनुष पुल है। धनुष पुल भी दूर से कम ही दिखाई दे रहा है। जी देखिए दोस्तों कितना कह कोहरा है यहाँ पर। हमारा फ़र्ज है यहाँ आपको।